Hello what's up guys, my name is Binod Bahadur Thapa and welcome to JavaScript in 100 days. जी हाँ गाइस, तो आज है हमारा forty first day and I hope आप लोग बहुत ही ज़्यादा औसम होंगे। सबसे पहले गाइस, अभी तक अगर आपने मेरे बाकी के जो चैलेंजेस है उसको चेकआउट नहीं किया तो जरूर चेकआउट कर लीजिएगा, आपको बहुत ही ज़्यादा मजा आएगा। एंड सेकंड गाइस, अभी तक अगर आपने मेरे वर्ल्ड बेस्ट JavaScript कोर्स को चेकआउट नहीं किया तो जरूर चेकआउट कीजिएगा, part one, part two and then e commerce website है तो इनका भी लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आपको बहुत कुछ जरूर सीखने मिलने वाला है। और गाइस, तो आप देख सकते हो कि this is our challenge number 41 and आज का वीडियो भी मैं बोलूँगा काइंड ऑफ लाइक सिंपल ही है, लेकिन सिंपल से थोड़ा सा आगे होगा, ठीक है। तो आ, देख सकते हो कि हम ये कैसे कन्वर्ट करना है, देख लीजिए। तो आप देख सकते हो कि गाइस क्वेश्चन कुछ इस तरीके से है, like we need to create a simple currency converter, ठीक है, जहाँ पे लाइक अगर हम कुछ रिक्वायरमेंट्स पढ़ लेते, ठीक है, तो रिक्वायरमेंट्स पढ़ेंगे तो ज़्यादा बेटर अपने को समझेगा क्या है यहाँ पे। Like we need to write a function named currency converter, ठीक है। चलो सबसे पहले हम ये वाला जो लाइन है इसको पढ़ लेते हैं। Convert currency that takes three parameters, जिसमें से एक होगा अमाउंट, दूसरा फ्रॉम करेंसी एंड then तीसरा होगा टू करेंसी। तो एक फंक्शन है जिसके अंदर तीन पैरामीटर है। चलो ठीक है, नाउ ये हो गया। उसके बाद गाइस आप यहाँ पे देख सकते हो, use a fixed object to store exchange rate relative to base currency that is USD. एक फिक्स ऑब्जेक्ट को हमें पकड़ के चलना है and here we have a fix currency. And then यहाँ पे बताया गया है सिंपल, लाइक ये जो भी पार्ट दिख रहा है आपको, ये यहाँ पे the function should return the converted amount in the targeted या in the target currency. All right, I know अभी इतना पढ़ के आपको इतना कुछ आइडिया नहीं आ रहा होगा, बट द मोमेंट आप ये पढ़ोगे आपको पता चल जाए। देखो, we need to handle this conversion through the USD as a base, meaning if देखो सिंपल है, अगर हमें जो यूरो ग्रेट ब्रिटेन के जो पैसे हैं उसको अगर मुझे यूरो में कन्वर्ट करना हो, आई गेस या ग्रेट ब्रिटेन में पाउंड चलता है, राइट, एंड यूरो तो गाइस आपका यूरोपियन, मतलब यूरो अलग है, पाउंड अलग है, अपने डॉलर अलग है। तो फर्स्ट कन्वर्ट, मुझे ये ग्रेट ब्रिटेन को यूरो में कन्वर्ट करना है, पाउंड को किसमें, यूरो में। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले मेरा ये जो जी ग्रेट ब्रिटेन बेसिकली जो भी अपना ये जो पाउंड है उसको हम पहले कन्वर्ट करेंगे यूएसडी में, एंड देन जो वो वैल्यू मुझे मिली इन यूएसडी उसको मैं आ, उसकी मदद से मैं उसको यूरो में कन्वर्ट करूंगा। समझ रहे हो, मुझे अगर पाउंड टू यूरो में कन्वर्ट करना है तो मैं पहले ये जो पाउंड है उसको मैं गाइस किस में कन्वर्ट करूंगा, यूएसडी अमेरिकन डॉलर में, एंड वो जो यूएसडी मुझे मिला उसको फिर मैं लेके कन्वर्ट करूंगा जो मेरा एक्चुअल टारगेट है, and that is my euro. ये यूरो में कितना होता है, समझ गए। So Great Britain to USD and then USD to euro, ये हमें इस तरीके से इसको कंप्लीट करना है। ऑलराइट, अब आप सोच रहे होंगे ये हम कैसे कर सकते हैं। ऑलराइट गाइस, तो आप देख सकते हो कि here we have this conversion rate जो कि एक फिक्स्ड ऑब्जेक्ट है, ठीक है, जैसे कि यहाँ पे बताया गया था। तो आप देख सकते हो कि अमेरिकन डॉलर आपका अगर एक रुपया होता है देन यूरो में आपका वो 0.9 है, and Great Britain basically pound जो है वो आपका 0.8 है। बट वहीं अगर हम इंडिया में देखते हैं तो वही एक डॉलर इंडिया में 82 रुपीज़ की वैल्यू कहलाता है।
मतलब एक मतलब आप देख रहे हो कि मतलब अगर आप एक डॉलर लेके अगर यूरो में जाते हो या यूरोप साइड में, तो जहाँ पे यूरो बेसिकली जिस भी कंट्री में यूरो चलता हूँ वहाँ पे आपका नब्बे पैसा, मतलब वो एक रुपया भी उससे भी कम हो जाता है वहाँ पे। अगर आप ग्रेट ब्रिटेन बेसिकली इंग्लैंड में जाते हो तो वहाँ पे पाउंड है, वहाँ पे तो और कम अस्सी पैसे। लेकिन जब आप वही एक डॉलर लेके इंडिया आते तब आपकी गाइस वैल्यू बढ़ जाती, तब आपकी एट्टी टू रुपीज़, वो माय गॉड। खैर कोई नहीं, चलो अब हम इसको कन्वर्ट कर लेते हैं, ठीक है। सो यहाँ पे सिंपल है कि गाइस हमें एक फंक्शन लिखना है जिसमें से मेरे पास पाउंड दिया है सौ पाउंड, तो मुझे उसको यूरो में कन्वर्ट करना है। अगर मेरे पास सौ पाउंड है तो वो यूरो में उसकी क्या वैल्यू होती होगी, ये मुझे फाइंड आउट करना है। एंड मल्टीपल कुछ भी हो सकता है, तो हमें सबको ध्यान में रख के काम करना है, ठीक है। तो अब आपको लग रहा होगा ये तो बहुत ही ज़्यादा ईजी है। सो गाइस अगर आपको लगता है कि ये बहुत ही ज़्यादा ईजी है, then pause the video right now and try it yourself. And साथ ही साथ बताना चाहूँगा गाइस इस वीडियो का लाइक टारगेट है सिर्फ और सिर्फ 100 लाइक्स, एंड I know ये आप कर सकते हो। सो गाइस अभी तक लाइक नहीं किया तो प्लीज़ कीजिएगा, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिएगा। ऑलराइट गाइस, तो यहाँ पे आप देख सकते हो let's go with const convert currency fat arrow function, तीन पैरामीटर कहा है उन्होंने, that is your first is amount, दूसरे में मैं गाइस फ्रॉम कन्वर्टर लिख देता हूँ, फ्रॉम करेंसी, चलो एफ सी, एंड तीसरे में टू करेंसी, टू करेंसी। हाँ, मुझे बेसिकली ये जो भी अमाउंट होगा इस बेसिकली करेंसी से इस करेंसी में मुझे उसको कन्वर्ट करना है, उसका जो भी प्राइस होगा। तो सबसे पहले तो लेट अमाउंट इन यूएसडी ये लिख लेता हूँ मैं, अमाउंट इन यूएसडी, ठीक है। मैंने क्यों लिखा ये, क्योंकि रूल यही बोल रहा है ना कि अगर आपको ये पाउंड को यूरो में कन्वर्ट करना है तो पहले पाउंड को आप डॉलर में कन्वर्ट करो, उसके बाद जाके आप फिर उस डॉलर को जो है यूरो में कन्वर्ट करो, ये ऐसा बोल रहे हैं लोग, ठीक है। चलो ठीक है, तो इसको फिलहाल मैं जीरो कर देता हूँ। अभी लेट्स इमेजिन हमारे पास कुछ भी नहीं है यूरो में, आई मीन डॉलर में। अब मुझे किसी तरीके से सबसे पहला ये जो फ्रॉम करेंसी है इसको मुझे कन्वर्ट करना होगा किसमें, यूएस डॉलर में, ठीक है। अब ध्यान से देखना, अब आपके माइंड में आ सकता है इफ हमारा ये जो फ्रॉम करेंसी है if it is triple equal to अगर ये जी बी पी है ना, not G G B P इस तरीके से है ना, तब हम क्या करेंगे गाइस, इट्स सिंपल, एक सिंपल सा बात बताता हूँ। जैसे फिलहाल एक डॉलर कितना होता है ग्रेट ब्रिटेन में, जीरो पॉइंट एट उसकी वैल्यू है, समझ रहे हो। ये एक यूएसडी डॉलर जो है इतनी उसकी वैल्यू है। अब वहीं अगर आपके पास ये कितना है नहीं मालूम, लेकिन हमारे पास एक वैल्यू जरूर है डैट इज हंड्रेड। तो अब आप मुझे ये बताओ कि ये आप कैसे फाइंड आउट करोगे, लाइक हमने बचपन में किया है ये कुछ इस तरीके से, जो ये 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 जो क्वेश्चन दिख रहा है इस कैसे बताओ। यहाँ पे मुझे बताओ जैसे कि अगर कोई भी आपको एक अमेरिकन डॉलर देता है तो उसकी वैल्यू ये बन जाती है, ठीक है।
पाउंड में ये हो जाता है। अब वहीं पे आपके पास सिर्फ और सिर्फ पाउंड है तो अमेरिकन डॉलर में उसकी कितनी वैल्यू होगी वो कैसे पता चलेगा। तो गाइस अगर आपको मालूम हो तब हम एक फंडा अपनाते थे, दैट इज क्रॉस, इस तरीके से इसको इससे मल्टीप्लाई कर दो, इसको इससे मल्टीप्लाई कर दो, एंड जो भी वैल्यू आएगा उससे हम उसको डिवाइड कर देंगे। समझ रहे हो, इसको इससे मल्टीप्लाई, इसको इससे मल्टीप्लाई, ये तो कुछ आपका ऐसा हो जाएगा जहाँ पे ये जो भी अमाउंट है लाइक इसको इससे इंटू करना है, so it will be like one into इस तरीके से हंड्रेड और डिवाइडेड बाय ये जो है, अब ये तो अपने को मालूम नहीं तो it's a zero point eight, so it's a zero point and then eight. कुछ ये अगर मैं करूँगा तो गाइस मुझे वैल्यू मिलने वाली इन यूएसडी डॉलर, ठीक है। ये आई होप आपको मालूम होगा, ये सिंपल हमने बचपन में कुछ इस तरीके से की थी। अब यहाँ पे इसलिए मैंने ये पहले ही लिख लिया that amount in USD dollar will be equal to हमारा ये जो भी अमाउंट है डिवाइडेड बाय हम क्या करेंगे, हमारा ये जो भी, अ, वैल्यू है इसकी ग्रेट ब्रिटेन की कितनी वैल्यू है, it's a zero point eight, so rates dot ये, so it will be like rates. तो, अ, गाइस यहाँ पे आप इस तरीके से लिख दीजिए, चलो ठीक है। अब यहाँ पे एक चीज़ का प्रॉब्लम हमें ये लग रहा पता है, एंड दैट इज़ कि चलो फिलहाल हमारा ये जो क्वेश्चन था उसके लिए तो ये हमने कन्वर्ट कर दी यूएसडी में, बट व्हाट हैपन अगर कल के दिन यहाँ पे किसी ने इंडियन रुपीज़ दे दी तो, तो ये तो फेल खा गया। तो गाइस अब हमें क्या करना पड़ेगा, फिर से इसको कॉपी पेस्ट यू नो यहाँ पे आपको चलना होगा। इट विल बी लाइक आपको एल्स इफ अगर ये होता है आपका इंडियन तो यहाँ पे आप फिर से ये यहाँ पे इंडियन, समझ रहे हो, इससे भी काम नहीं चलेगा। क्या पता कल के दिन यहाँ पे फिर यूएसडी आ गया, क्या पता यहाँ पे कल के दिन फिर आपका यूरो आ गया। तो समझ रहे हो आपको ये जो एल्स कंडीशन है ये आपको गाइस और कम से कम और दो तीन बार लिखना पड़ेगा आपको, एक आपका यूरो के लिए, आपका, आपका बेसिकली अमेरिकन डॉलर के लिए, ठीक है। ये तो गाइस सिर्फ आपने जो भी आपका करंट, अ, करेंसी है उसको यूएसडी में कन्वर्ट करने के लिए इतनी बार आपको लिखना पड़ा। अब इसी यूएसडी को वापस आपको ये जो टू करेंसी है उसमें कन्वर्ट करने के लिए फिर आपको ये चार बार लिखना पड़ेगा, समझ रहे हो, ये फिर आपको चार बार लिखना पड़ेगा। तो एक सिंपल प्रॉब्लम के लिए हम इतनी मेहनत क्यों करें, समझ रहे हो। सो दैट्स वाई गाइस अगर आपने मेरा ये जो JavaScript की वीडियो में इस वाले पार्ट में अगर आपने ऑब्जेक्ट पढ़ा होगा तो आप समझ जाओगे कि इसको हम सिर्फ दो लाइन में निपटा सकते थे। एंड इसमें तो अभी तक मैंने गाइस वो भी नहीं की कि अगर यूएसडी होता है तो ये कंडीशन भी फॉल्स होने वाला है यहाँ पे, समझ रहे हो ना, हमने एरर टैकलिंग किया है। तो मैं आपको बताता हूँ यहाँ पे ध्यान से देखिए क्यों मैंने इस क्वेश्चन को यहाँ पे रखा था, ताकि आप लोगों को पता चले कि हम और क्या-क्या कर सकते थे यहाँ पे। देखो ये जो पार्ट है, क्यों ना मैं किसी तरीके से एक सिंपल सा फंडा अपनाऊं, एंड दैट इज यहाँ पे ये जो भी अपना क्वेश्चन आ रहा है ना, ये तभी अलाउड होगा जब हमारी ये जो अमाउंट है वो अगर यूएसडी में ना हो तो, मतलब समझ रहे हो, अगर यूएसडी को अपने को कन्वर्ट करना रहेगा यूरो में, तो हमारा जो सबसे पहला रूल ही यही था ना कि जो भी आपका करेंसी है उसको सबसे पहले यूएसडी में कन्वर्ट करो एंड देन उसको फिर यूरो में करना, या जो भी करस्पॉन्डिंग करेंसी होगा। बट अगर हमें बाय डिफ़ॉल्ट ही यहाँ पे यूएसडी मिल गया तो ये तो मुझे करने की नीड ही नहीं, क्योंकि यूएसडी तो ऑलरेडी है मेरे पास, आई I mean mean, जो भी मेरी वैल्यू बाय डिफ़ॉल्ट वही होने वाली है। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, तो मैं बस अब इतना बोलूँगा, अगर मेरी ये जो भी वैल्यू है if it's not equal to USD, अगर ये यूएसडी के बराबर नहीं है, अगर इसकी वैल्यू यूएसडी नहीं है, तब मुझे यही करना था। लेकिन अब यहाँ पे ये जो पार्ट है ना, ये जो एक इंडिविजुअल वैल्यू जो मैं लिख रहा हूँ यहाँ पे कि ये पाउंड एंड देन यूरो, मैं पता क्या करूँगा यहाँ पे, जब भी आप ऑब्जेक्ट के साथ खेल रहे हो एंड अगर आपको डायनेमिक वैल्यू चाहिए, देन गाइस यहाँ पे आप डायरेक्टली स्क्वायर ब्रैकेट यूज कर सकते हो एंड ये जो भी एफसी होगा फ्रॉम करेंसी ये आप लिख दीजिए। दिस इज इट. कितनी ईजिली, चाहे अब आपका वो यूएसडी हो, चाहे वो आपका पाउंड हो, चाहे अब आपका जो भी हो, इट डजेंट मैटर, वो उसको अपने को तो खाली डिवाइड ही करना है ना उस पर्टिकुलर रेट से, रेट्स डॉट ये जो भी है। तो यहाँ पे आप भी सपोज ये है जी बी पी अपना पाउंड, तो वो वैल्यू यहाँ पे आ जाएगा। एल्स अगर वो यूएसडी है तो amount in USD will be equal to your amount. मेरा काम हो गया, जो मेरा सबसे पहला वाला जो एक पार्ट था वो मेरा काम कंप्लीट। जो भी पैसे दिए हैं उसको पहले यूएसडी में कन्वर्ट करो, ये मैंने इस तरीके से कर लिया एंड एरर हैंडलिंग भी कर ली कि अगर यूएसडी नहीं रहा तो कन्वर्ट कर देना, डिवाइड कर देना, अगर यूएसडी ही रहेगा तो क्या डिवाइड करना, जो प्राइस दिया वही होगा अमाउंट इन यूएसडी। अब दूसरा, we need to convert, right, so let amount इस तरीके से लिख दीजिए, simple, will be equal to, फिलहाल के लिए जीरो कर देता हूँ इसको भी, है ना। अब यहाँ पे फिर से ध्यान से देखिएगा, अगर इफ हमारा ये जो भी कन्वर्टेड अमाउंट है, राइट, तो to currency if it's not equal to USD, again ये अगर यूएसडी के बराबर नहीं है, आई I mean mean इसकी वैल्यू अगर यूएसडी नहीं है, क्यों? क्योंकि जो भी वैल्यू मुझे मिली अगर उसको अब मुझे यूएसडी में कन्वर्ट करना रहेगा तो गाइस हम आई I mean तो वो तो बाय डिफॉल्ट ही यूएसडी हो गया ना, कहने का मतलब ये है एल्स अगर वो यूएसडी होता तो ये जो भी मेरा कन्वर्टेड अमाउंट जो मुझे चाहिए था दैट विल नथिंग बट ये मेरा अमाउंट इन यूएसडी ये। तो अगर यूएसडी है तो इस तरीके से हमने बहुत इजीली इसको सॉल्व कर ली, लेकिन अगर वो यूएसडी में नहीं था तो अब बस हमें इतना ही करना है कि जो भी वैल्यू हमें मिली है उसको अब मुझे टू करेंसी में कन्वर्ट करना है। मेरे पास यूएसडी है ऑलरेडी, ठीक है। फिर से इसी कंडीशन पे आते हैं हम लोग, ध्यान से देखिएगा।
इसको हटा रहा हूँ, ठीक है। अभी हमें मालूम है कि एक डॉलर की वैल्यू, ये फिलहाल मैं किसमें ले रहा हूँ, हमें क्या चाहिए फिलहाल अभी के लिए, यूरो में चाहिए, एंड यूरो में उसकी वैल्यू है जीरो पॉइंट नाइन, ठीक है। सो एक डॉलर की वैल्यू अगर जीरो पॉइंट नाइन है एंड हमारे पास ऑलरेडी अमाउंट इन यूएसडी, अब मेरे पास यूएसडी मिल चुका है, है ना, तो अब मेरे को, मेरे पास लेट्स इमेजिन हंड्रेड रुपीज़, मेरे पास हंड्रेड डॉलर है, तो उसकी क्या वैल्यू होगी, समझ रहे हो। अगर एक डॉलर की वैल्यू इतना यूरो है तो सौ डॉलर की वैल्यू कितनी होगी। सिंपल है ना ये तो, मतलब बचपन में हमने मैथ्स किया था गाइस, यहाँ पे भी वही रूल अपनाओ आप, फिर से जूम कर दो, ये सेम है, इसको आप इससे मल्टीप्लाई करो एंड इसको आप इससे मल्टीप्लाई करो, तो it will be something like hundred into zero point nine divided by one. अब वन से क्या डिवाइड करोगे तो कुछ मतलब भी नहीं हुआ ना, तो मतलब सिंपली जो भी वैल्यू है आपके पास डॉलर में उसको इससे मल्टीप्लाई कर दो। इससे पहले ठीक उसका उल्टा था, that's why we did division, but अब इस समय कंडीशन ऐसा है कि भाई हमें मल्टीप्लिकेशन करना पड़ेगा, समझ रहे हो। तो इसको मैं हटा रहा हूँ। अब यहाँ पे ये जो भी पार्ट था इसको कॉपी करो, यहाँ पे इसकी नीड नहीं है, टैप करता हूँ, ये जो भी वैल्यू होगी, ठीक है, अमाउंट मुझे कन्वर्ट करना है ना, तो किस अमाउंट को, यूएसडी में जो भी मेरे पास वैल्यू थी उसको मुझे मल्टीप्लाइड करना होगा, किससे मल्टीप्लाइड करना होगा, सेम जो भी मेरा रेट होगा उससे। एंड यहाँ पे अब मुझे टू कन्वर्जन लिखना होगा, सिंपल, दिस इज इट। तो अगर आप इतना करते हो तो इसमें हमने ये चेकआउट किया कि मुझे जो भी वैल्यू मिल रही है उसको यूएसडी में कन्वर्ट करना था, एंड उसके बाद अब जो मुझे यूएसडी मिली उसको मैंने वापस वो जो मेरे को जिसमें कन्वर्ट करना था फाइनल कन्वर्जन वो मैंने कर दी। एंड दोनों केस में अगर वो अमाउंट रहेगा अमेरिकन डॉलर में तो फिर तो कुछ करने की नीड ही नहीं है, ठीक है। सो या इतना मेरा काम हो गया है एंड हमारा काम ये कंप्लीट हो चुका है। मैं रन करता तो अनडिफाइंड आ रहा है एंड दैट इज बिकॉज हमने कुछ रिटर्न नहीं की है। So we need to return, so it's like return and then finally it's our converted amount. Let's see कितना होता है ये, ठीक है। देखो ग्रेट ब्रिटेन जो पाउंड की वैल्यू वो यूरो में ज़्यादा है, तो अब कितना ज़्यादा होगा वो देख लेते हैं। सो इट्स है one hundred twelve point five, okay let's check it out, है ना। एक बार हम यहाँ पे चलते हैं, ठीक है, यूरो इस तरीके से, एंड uh, हमने कितना दिया था यहाँ पे, pound is hundred, all right. So अगर कोई भी पाउंड देता है हंड्रेड तो वो आपका गाइस एक सौ सोलह पॉइंट फिफ्टी एट हो रहा है। बट मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि गाइस ये जो प्राइस है ना ये ऊपर नीचे होता रहता है, ठीक है। तो आज जरूरी नहीं कि ऑलवेज ये सेम ही आएगा, एक सौ सोलह, एक सौ दस, एक सौ बीस कुछ भी हो सकता है। बट ये जो तरीका हमने जिस तरीके से की गाइस एकदम परफेक्ट है। आगे हम जब कोई रियल प्रोजेक्ट दिखाएंगे है ना, तब हम वहाँ पे एपीआई से जो डेटा वो ले, ले लेंगे जो कि रियल टाइम कन्वर्जन कर रहा होगा। बट एटलीस्ट अब आपको आइडिया तो आ गया कि अब आप अपना खुद का एक कैसे करेंसी कन्वर्टर बना सकते हो। अब यहाँ पे कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, राइट। यहाँ पे आपको लगे यार मुझे एक बार ये देखना है कि ये इंडियन जो पैसे है, आ, आ, अपना ये जो आईएनआर है, ठीक है, इसका क्या सीन है, ठीक है, इसको हम एक बार अच्छे से देख लेते हैं। तो अगर मेरे पास हंड्रेड रुपीज़, हंड्रेड रुपीज़ है तो मैं अगर उसको यूरो में कन्वर्ट करना चाहूँ तो कितना होता है, आप देख सकते हो गाइस ऑलमोस्ट सिर्फ एक रुपया बराबर। अगर आप यहाँ से सौ रुपया लेके जाते हो यूरो वाले जो भी कंट्री जहाँ पे यूरो चलती हो, वहाँ पे वो आपकी उसकी वैल्यू सिर्फ एक रुपया है। इंडियन सौ रुपया की वैल्यू यूरो में सिर्फ एक रुपया है, मतलब सही है, बराबर दिखा रहा है, ठीक है। सो या guys this is it. आज इस वीडियो के लिए इतना ही। ये जो बाकी के जो चैलेंजेस है उसको चेकआउट नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिएगा। आपको वीडियो कैसा लगा let me know in the comment section. आपके माइंड में कोई दूसरा क्वेश्चन हो प्लीज़ आप कमेंट कर सकते हो। वीडियो का लाइक टारगेट है सिर्फ और सिर्फ हंड्रेड लाइक्स एंड बहुत जल्द अब रिएक्ट सीरीज आने वाला है। सो गाइस अभी तक अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर दीजिएगा एंड राइट साइड में एक रेड कलर का बेल आइकन एक घंटी दिखाई देगा, हिट कीजिए, क्लिक कीजिए ताकि आप डेली ऐसे ऑसम वीडियोस को मिस ना करें। सो गाइस मिलता हूँ मैं अब आपको नेक्स्ट वीडियो में। Till then guys thank you so much, take care.